एक एहम खबर आप देख लिएजे, कल पांच राज्यों के चुनावों के नतीजे आने हैं, उससे पहले उत्तरपदेश में किसी भी दल को बहुमत नहीं मिलने की स्थिती में, समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज़ पार्टी यानि कि बीएसपी और एसपी एक साथ सर हाला कि बीएसपी ने भी यहाँ पर साफ कर दिया है, संकेत उन्होंने भी यहाँ पर दे दिये हैं कि अगर जोरत पड़ी तो वो समाज़वादी पार्टी के साथ आ सकते हैं अखिलेश यादव के बीएसपी से हाथ मिलाने वाले संकेतों पर बीजेपी ने चुटकी ली है, बीजेपी ने कहा है कि जुगार की सरकार के सपने कभी साकार नहीं होंगे, वहीं जेडियू ने कहा है कि अखिलेश देर से आए लेकिन दुरुस्त आए, बीजेपी को रोक सरकार की सरकार बनाने की जो लोग सपने देख रहें वो सपने के सपने ही रहेंगे इसके लावा कुछ नहीं है। कोई परमानें दोख होता ना परमानें दुश्मन होता है और राजनीत की डिश्टरी में असंबो शब्द का इस्तान है। यूपी का शासन चलाए। अखिलेश यादव ने कहा कि क्या परिस्थितियां होंगी ये वोटों की गिनती के बाद ही पता चलेगा। अखिलेश ने कहा कि मैं हमेशा से बीएसपी नेताओं का सम्मान करता आया हूँ तो लोगों को ऐसा लगता है कि हम उनका समर्थर ले सकते हैं। सीधे न्यूजरूम आपको दीपक उपाध्या के पास यहाँ पर लिए चलते हैं। दीपक साफ है कि राजनीती में कौन किसका दोस्त कब बन जाई ये पता ही नहीं चलता है। एक्जिट पॉल ने जो कुछ भी कहा उत्तरप्रदेश में समाजबादी पार्टी बीएस्प्य और बीजेपी को लेकर उससे साफ हो गया कि अब कब बुआ का साथ पकड़ लें अखिलेश। देखिए भतीजा तो चारा है कि बुआ का साथ था वो पकड़ लें लेकिन बुआ जो है वो इसको लेकर थोड़ी संशय में हैं क्योंकि जो पुरानी यादे हैं वो बहुत कड़वी हैं दोनों के बीच में और इसी वज़े से बुआ इसको नकार रही है लेकिन चुकि बाहर भी कर सकता है और अगर त्रिशंकु विधानसवा होती है जैसे कि कई संभावनाएं ये भी चल दे कि त्रिशंकु हो सकती है तो ऐसे में कौन किसके पाले में जाएगा ये एक इंपॉर्टेंट बात होगी इसी लिहाज से अखिलेश अभी से पासा फैक के बैट गए एक दूसरे को बहुत ज्यादा निशाने पर नहीं लिया तो ये कहीना कहीं दर्शाता है कि सभी के दिमाग में जो चुनाओं के बाद की परिस्तिती थी वो पहले से ही तैयार थी और उसी को लिहाज से ये जो पॉस्चिरिंग हो रही है वो उसी के लिहाज से हो रही है चलिए ज्यादा समय बचा नहीं है वैसे दीपक कल बहुत क्लियर हो जाएगा कि कौन किसका हाथ पकरता है किसका हाथ छोड़ता है बहुत बहुत शुक्रिया दीपक उपादिया इस तबाम अपडेट को हम तक पहुंचाने के